हरियाणा सरकार का बड़ा फैसला, HSSC ग्रुप डी भर्ती वालों के लिए बड़ी खबर आ रही है साथियों, लेकिन ये दुख भरी खबर है। और इस खबर के साथ साथ हम आपको ये भी बताएंगे कि जो haryana group d की तीसरी वेटिंग लिस्ट आनी है वो कब तक आने की पूरी पूरी संभावना है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं इन खबरों के बारे में जानने के लिए तो वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखें। नमस्कार दोस्तों, मैं विजय कसाना DIGITAL FREE SHIKSHA के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, हमारे चैनल पर हरियाणा के सभी ज़िलों की ऑनलाइन व ऑफलाइन भर्तियों के बारे में और हरियाणा के सभी विभागों की डीसी रेट भर्ती के बारे में व इसके अलावा HSSC और एचपीएससी का जो भी नया नोटिस आता है उसके बारे में आपको सबसे पहले अपडेट प्रोवाइड करवा दिया जाता है। इसलिए अगर आप भी ऐसी जानकारी रेगुलर पाना चाहते हैं और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा लें, जिससे हमारे नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच सके। और जो भी साथी पहली बार हमारा वीडियो देखता है वो अपने डिस्ट्रिक्ट और अपने विभाग के बारे में कमेंट करके हमें बता दें जिस विभाग की भर्ती की उसे जानकारी चाहिए। इससे हमें वीडियो बनाने में आसानी हो जाती है और जब भी उस डिपार्टमेंट में कोई नई भर्ती या फिर कोई पुरानी भर्ती का नोटिफिकेशन आता है तो हम तुरंत वीडियो बनाकर जानकारी प्रोवाइड करवा देते हैं। चलिए अब देखते हैं आज की बड़ी खबर। ग्रेडेशन सर्टिफिकेट जमा कराने के आदेश, सर्व कर्मचारी संघ नेता बोले नौकरी बचाने के लिए कदम उठाए राज्य सरकार। दोस्तों, इसी भर्ती की खेल कोटे वाली खबर के अलावा हम आपको आगे वीडियो में ये भी बताएंगे कि तीसरी जो वेटिंग लिस्ट आनी है वो कब तक आ सकती है। ग्रुप डी के कर्मचारियों को 25 दिसंबर के बाद किसी भी समय नौकरी से बर्खास्त करने की तैयारी। चलिए खबर विस्तार से देख लेते हैं। प्रदेश में खेल कोटे से वर्ष 2019 में भर्ती हुए 1518 ग्रुप डी के कर्मचारियों को 25 दिसंबर के बाद किसी भी समय नौकरी से बर्खास्त करने की तैयारी है। इन सभी कर्मचारियों को नोटिस भेजे जा चुके हैं। सर्व कर्मचारी संघ ने कोर्ट से निर्देश आने के बाद भी इन कर्मियों की नौकरी बचाने की अपील की है। बताया गया है कि उक्त कार्रवाई हाई कोर्ट व सुप्रीम कोर्ट के फैसले के अनुसार की जा रही है। सर्व कर्मचारी संघ हरियाणा के प्रदेश अध्यक्ष सुभाष लांबा ने 1518 स्पोर्ट्स कोटे में ग्रुप डी में भर्ती हुए कर्मचारियों की नौकरी जाने के लिए पूरी तरह से भाजपा सरकार को जिम्मेदार ठहराया है। उन्होंने पुरानी खेल ग्रेडेशन पॉलिसी के तहत प्राप्त ग्रेडेशन सर्टिफिकेट को मान्यता देकर बेकसूर इन कर्मचारियों की नौकरी सुरक्षित करने की मांग की है। उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के फैसले बाद नौकरी से निकाला जा रहा 816 निर्दोष ड्राइंग टीचर को भी सेवा सुरक्षा प्रदान करने की मांग की है। जी हाँ दोस्तों, 816 जो ड्राइंग टीचर हैं पीटीआई भर्ती की तरह उन्हें भी अब सरकार छुट्टी देने के प्रयास में लगी हुई है।
प्रदेश अध्यक्ष सुभाष लांबा व महासचिव सतीश सेठी ने बताया कि हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग ने 29 अगस्त 2018 को ग्रुप डी भर्ती अठारह हज़ार दो सौ अठारह पदों के लिए विज्ञापन जारी किया था, जिसमें पंद्रह सौ अठारह स्पोर्ट्स कोटे में पद थे, जिसके लिए नई ग्रेडेशन पॉलिसी के तहत स्पोर्ट्स ग्रेडेशन सर्टिफिकेट की मांग नहीं की थी। विज्ञापन में केवल खेल ग्रेडेशन पॉलिसी में स्पोर्ट्स ग्रेडेशन सर्टिफिकेट की मांग की गई थी। उन्नीस सौ तिरानवे की खेल ग्रेडेशन पॉलिसी के तहत खिलाड़ियों ने ग्रेडेशन सर्टिफिकेट दिए और लिखित परीक्षा पास करने के बाद जींद उपचुनाव में राजनीतिक लाभ लेने के लिए हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग व विभागों ने इन सर्टिफिकेट की वेरिफिकेशन करने उपरांत ही ड्यूटी ज्वाइन करवाई थी। कर्मचारियों और उनके परिजनों में अपने भविष्य को लेकर हड़कंप मचा हुआ है और भाजपा सरकार के हाईकोर्ट में रखे गए नकारात्मक रवैये से भारी आक्रोश है। चलिए अब बात करते हैं थर्ड वेटिंग लिस्ट की। थर्ड वेटिंग लिस्ट का समय 31 दिसंबर तक बढ़ाया गया था HSSC के द्वारा कि 31 दिसंबर से पहले पहले वेटिंग लिस्ट लगा दी जाएगी। इस हिसाब से 31 दिसंबर से पहले पहले ग्रुप डी की थर्ड वेटिंग लिस्ट जारी कर दी जाएगी साथियों, क्योंकि उसका आगे समय भी नहीं बढ़ाया गया है। आपको हमारा ये अपडेट कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। वीडियो यहाँ तक देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।